driving license ना मिलने की वज़ा से अगर आप लोग परेशान थे तो अब आपके लिए खुश खबरी है क्योंकि बहुत जल्द आपके driving license इशू कर दिये जाएंगे तक्रिबन 2 लाख के करीब ऐसे driving license हैं जिन्हें अभी तक पिछले डेड़ साल से इशू नहीं किया गया और अब अगले एक से दो महिने के अंदर अंदर तमाम लोगों को driving license इशू कर दिये जाएंगे क्योंकि आपने अलग-अलग social media platforms पर भी देखा होगा हमने भी कहीं बार आप तक खबरें पहुँचाई कि driving license ना मिलने की वज़ा से लोग काफी ज़्यादा परेशान है और कभी कुबार ट्राइफिक की जानित से इन लोगों के चालान भी किये जाते हैं हलांकि इन्होंने trial भी qualify की है उसके बावजूद भी लोगों को driving license नहीं मिल रहे थे और इससे काबल आर्टियो कश्मीर की जानित से भी ये कहा गया था कि हम कोशिश कर रहे हैं कि उन तमाम लोगों को जल्द जल driving license इशू किये जाएं जिन्हें अभी तक जो है वो driving license नहीं मिले है लेकिन आपको बता दें कि जम्वा कश्मीर यूटी के ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेट की जानित से अब driving license की printing और dispatching शुरू कर दी गई है जितने भी लोग driving license का इंतजार कर रहे थे उन्हें अब बहुत जल जो है वो driving license दे दिये जाएंगे इसके साथी साथ आपको ये भी बता दे कि तक्रिबन दो लाग driving licenses की printing शुरू हो चुकी है पिछले एक से डेर साल की बात करें तो लोगों को driving license नहीं मिल रहे थे और ministry of road transport की बात करें ministry of road transport के साथ collaboration करके जो है government of India की जानित से ये target जो है पूरा किया जा रहा है और अगले दो महिने के अंदर अंदर तबाम उन लोगों को driving license मिल जाएंगे जिन्हें अभी तक driving license नहीं मिले थे और इसके साथ ही साथ आपको ये भी बता दें कि transport commissioner जमुआ कश्मीर रजिंदर सिंग्तारा के मताबिक motor vehicle department की जानित से कुछ नई चीज़ है driving license को लेकर मतारफ कराई जा रही है जिनमे qr code की बात करें क्योंकि इससे कबल जब आपको driving license दिया जाता था तो वो एक normal laminated card आपको दिया जाता था लेकिन अब इस driving license में motor vehicle rules 1989 के तहट जो है वो qr code भी लगाया जाएगा यानि अब जो driving license आपको दिया जाएगा उसमें qr code होगा इसके अलावा भी कुछ नई चीजें जो है वो driving license में मुतारफ कराई दा रही है department की जानिब से ये भी कहा गया है कि तमाम तर जुरूरी arrangements जो है वो इस हवाले से कर दिये गए है और इससे कबल जो है through post आपका driving license जो है वो नहीं पहुँच पाता था लेकर अब इसके बाद जो है वो postal department के साथ भी motor vehicle department जो है वो काम करेगा उनसे बातचीत भी हो गई है और अब जो है 24 से 32 गहंटे के अंदर अंदर आपका driving license जो है वो आपकी डहलीज पर पहुँच जाएगा आपके घर पहुँच जाएगा यह depend करता है कि आपका distance कितना दूर है यानि जहां से आपका driving license issue होना है वहां से आपका घर कितना दूर है लेकर यहां पर बताया गया है कि 24 से 72 गहंटे के अंदर अंदर तमाम लोगों को जो है वो driving license मिल जाएगे जब आपकी trial वगरा qualify हो जाएगी तो उसके बाद 24 से 72 गहंटे के अंदर अंदर आपका driving license आपको भेज दिया जाएगा और इसके साथ आपको बता दे कि आप track भी कर सकते हैं जो mobile number आपका registered होगा उस mobile number से आप track भी कर सकते हैं कि आपका driving license कहां तक पहुँचा है और जब ये सारा मुकमल process हो जाएगा उसके बाद जो है आपका driving license आपके घर पहुँच जाएगा क्यूंकि इससे कबल printing material की जो है वो शाटे जमुआ केश्मिर में देखने को मिल रही थी जिसके नतीजे में लोगों के driving license जो है वो उन्हें नहीं मिल पा रहे थे driving license जो है वो issue नहीं किये जा रहे थे लेकर अब ऐसा नहीं होगा अब शाफ तोर पर बता दिया गया है कि अगले एक से दो महीने के अंदर अंदर सक्रिबन दो लाग driving licenses की printing का काम जो है वो शुरू कर गया है और इन्हे जो है जिन लोगों के अभी तक पिछले तेट साल से ड्राइविंग लाइसंस नहीं मिले थे उन्हें जो है अब जल्द जल जो है वो ड्राइविंग लाइसंस फराहम करने की कोशिश की जाएगी और आपके इस ड्राइविंग लाइसंस में आप क्यूर कोड होगा और ये एक नया फीचर जो है इसमें मुतारफ करा दिया गया है बाकि जब भी इस हवाले से कोई नई खबर निकल कर आएगी वो हम आप तक जुरूर पहुचाने की कोशिश करेंगे लेकिन फिलाल आप लोगों के लिए एक अच्छी खबर है क्यूंकि अगर आप लोग आई तक ड्राइविंग लाइसंस ना मिलने की वज़ा से परेशान थे तो अब मोटर विकल डिपार्टमेंट की जानिब से ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट की जानिब से ये काम शुरू कर जिया गया है और बहुत जल्द आपको ड्राइविंग लाइसंस मिल जाएगा